एक खबर आपको बता दें, मणिपुर हिंसा जिस पर देश भर में चिंता जाहिर की जा रही है, इस पर अब RSS ने भी चिंता जाहिर की है। कहा हिंसा का समाधान न होना दुर्भाग्यपूर्ण है, हिंसा से निर्दोष लोगों का नुकसान हो रहा है। प्रधानमंत्री देखिए बाहर हैं, नाइजीरिया और दूसरे देश का दौरा, समिट में हिस्सा लेने के लिए प्रधानमंत्री बाहर हैं, लेकिन यहां पर RSS जो कह रहा है बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है कि हिंसा से निर्दोष लोगों का नुकसान हो रहा है। यह सवाल बार बार विपक्ष उठा रहा है कि प्रधानमंत्री मणिपुर क्यों नहीं जाते। RSS ने भी इससे पहले भी, हालांकि पहली बार नहीं है, RSS प्रमुख मोहन भागवत इससे पहले भी इस पर सवाल उठा चुके हैं। दूसरी तरफ गृह मंत्रालय इस पर एक्टिव नजर आ रहा है, बैठक हो रही है, अमित शाह गृह मंत्री की अगुवाई में चिंता जाहिर की गई। ये तमाम चीजें हो रही हैं, लेकिन इन सब के बीच समाधान अभी तक इस समस्या का नहीं निकल पाया। आप जानते हैं एक साल से ज्यादा का वक्त लगभग अब इस मणिपुर हिंसा को देखने को मिल रहा है। मैं सीधा ऋषिकेश का रुख कर रही हूं, मेरे साथ मेरे सहयोगी जुड़े हुए हैं। ऋषिकेश, आप कहां खड़े हैं और जरा इस हिंसा पर प्रधानमंत्री बाहर है, RSS ऐसा बयान देता है कि इसका समाधान होना चाहिए, ये चिंता की बात है, लोग इसको कैसे समझ रहे हैं?
देखिए आशा जी, जिस मणिपुर की को लेकर चर्चा हो रही है उस मणिपुर में मैं हाल के दिनों में जब भारत जोड़ो यात्रा टू राहुल गांधी लेकर गए थे तो उस दरमियान में वहाँ कुक्की और जो मैतेई समुदाय है उनके बीच में हम लोग गए थे, लेकिन उतना आ, शायद पलायन कभी और पुराने दौर में हुआ था। झारखंड में भी आ, जब हमने हिमंता बिस्वा शर्मा से सवाल पूछा कि आ, मणिपुर की हिंसा को लेकर आप चुप हैं, यहाँ आप घुसपैठी और बांग्लादेश का मुद्दा उठा रहे हैं, तो इस पर आपका क्या कहना है, वहाँ भी आदिवासियों पर जुल्म अत्याचार हो रहे हैं, तो उसको लेकर यहाँ आम लोग भी पूछ रहे हैं। मणिपुर को लेकर अब उनके ही संगठन ने सवाल उठाए हैं, यहाँ आप लोगों पर सवाल उठाए गए कि आदिवासियों को लेकर के घुसपैठ को लेकर, कैसे देखते हैं इन घटना को लेकर आप लोग?
मणिपुर में तो टोटल भाजपा का ही काम है, भाजपा ही वहाँ ये घटना हमको लगता है कि उन्हीं के द्वारा हो रहा है।
तो देखिए, चूंकि मणिपुर की बहुत ज़्यादा यहाँ जानकारी नहीं है, लेकिन जिन इलाकों में मैं गया था, जब राहुल गांधी का कारकेड वहाँ से गुजर रहा था और भारी प्रशासन की मौजूदगी थी, तब भी वहाँ जितनी भी गाड़ियाँ थी सबको जो दूसरे समुदाय थे, जब कुकी समुदाय में ये काफिला गया था नागालैंड की तरफ, ये जो काफिला बढ़ा था, तो वहाँ एक एक कर इतना ज़्यादा द्वेष था कि एक एक गाड़ियों को चेक किया जा रहा था कि उसमें जो मैतेई समुदाय है उनके लोग तो नहीं है। हम लोग जब ड्राइविंग ड्राइवर खोज रहे थे सुदूर इलाकों में जाने के लिए, तो वहाँ कोई इस डर से लोग नहीं मिल रहे थे कि कोई दूसरे जगह पर जाने पर उनकी हत्या हो जाएगी। ये इस तरीके का माहौल था। मणिपुर का जो मेन शहर का जो चौक है, जो सबसे वहाँ का गुलजार इलाका है, वहाँ का बाजार आमतौर पर देखिए कि पूरे देश में जो बाजार का सिस्टम है वो सुबह खुलता है, लेकिन वहाँ भोर यानी कि प्रातः काल तीन बजे से वहाँ हाट लगता है, वहाँ बहुत सारी खरीदारियाँ होती है और फिर छः सात बजे तक लोग सोने चले जाते हैं। लेकिन बीते कई महीनों से वहाँ इस तरीके के हालात नहीं थे। वहाँ के जो विधायक हैं, जो वहाँ के लोकल जनप्रतिनिधि हैं, आप किसी के घर पे भी चले चले जाएं, कोई भी आपको जनप्रतिनिधि अपने घर पर नहीं मिल रहा था, चाहे वो कुकी का हो या मैतई का हो। तो ये स्थिति थी और ये बात सब लोग जानते हैं कि जब राजनीतिक मुद्दा जब भी झारखंड में आदिवासियों को लेकर उठाया जाता है, जब भी वो मुद्दा घुसपैठ को लेकर उठाया जाता है, तो सवाल सीधे मणिपुर और असम पर पूछे जा रहे हैं। और अब जब RSS ने स्वयं जब वहां के प्रांत ने चिट्ठी लिखी है सरकार को, तो समझिए कि ये कितना गमगीन मामला है और एक डैमेज कंट्रोल की कोशिश है आशा, क्योंकि ये सब जानते हैं कि जब भी सरकार के खिलाफ कोई एंटी इनकम्बेंसी होती है, जब सरकार पर लगाम नहीं कसी जाती है, तो संगठन के तौर पर RSS हमेशा आगे आता रहा है।
जी।
चाहे आप प्रधानमंत्री मोदी के कई कार्यों को लेकर संघ की दूरी देख लीजिए।
लेकिन बड़ी बात यह है कि उसी RSS पर कांग्रेस हमलावर भी है। आप भी जानते हैं ये बात ऋषिकेश, इधर RSS मणिपुर को लेकर चिंता जाहिर कर रही है, उधर मल्लिक।